प्रिय दर्शकों, स्वागत है आप सभी का Adhyatmaurjyotish की इस यात्रा में। मैं हूं आपके साथ देवभूमि ऋषिकेश उत्तराखंड से Acharyaashish. फटाफट बिना समय गंवाए हम लोग चर्चा करेंगे आज विंशोत्तरी महादशा के बाद अब योगिनी महादशाओं पे। मैं आपको अनेकों बार समझाता हूं, जन्म कुंडली का तीन ही आधार हो सकता है, होता भी यही है। या तो आपकी जन्मकालिक ग्रह स्थिति को देख करके कहा जा सकता है शुभाशुभ फल, या फिर आपकी वर्तमान दशाओं को देखकर कहा जा सकता है, या फिर विंशोत्तरी महादशाओं को देखकर, योगिनी को देखकर कहा जा सकता है। मैं आज योगिनी पर चर्चा करूंगा। फटाफट नए दर्शक हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए आगे बढ़ेंगे, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि आने वाले समय में भी आप ऐसे ही ज्ञानवर्धक चर्चाओं के साथ हमारे साथ जुड़ सकें। तो बंधुओं, आज मैं यहां पर बताऊंगा योगिनी महादशा कैसे और कौन सी दशा क्या फल देती है। लेकिन इससे पहले इसका बेस समझना महत्वपूर्ण हो जाता है। योगिनी महादशाओं किस पर आधारित है, इनके लॉर्ड कौन होते हैं? जैसे सूर्यादि नवग्रहों का जो आधार है, जो फल है, उसी आधार पर ये भी फल देते हैं, यानी योगिनियां भी फल देती हैं। मैं आपको क्रमशः बता दूं, इसमें मंगला, पिंगला, धान्या, भ्रामरी, भद्रिका, उल्का, सिद्धा, ये चारों जो दशाएं हैं, ये आठों जो दशाएं योगिनियां हैं, इनमें से मंगला शुभ है, धान्या शुभ है, सिद्धा इसमें शुभ है और भद्रिका इसमें शुभ है। लेकिन मैं क्रमशः चर्चा करूंगा। अब हम बात करेंगे, फल आपने सुना।
आती है तो उसका
भ्रामरी जब आती है तो भ्रामरी क्या करती है? भ्रामयेषु सर्वदेवेषु देशेषु, ये अनेक अनेक देशों में भ्रमण कराती है, यात्राएं कराती है। खासकर जिन लोगों को आप ये समझ रहे हैं कि विदेश जाना हो तो भ्रामरी की दशा उनको वहां पहुंचा सकती है। कई लोग होते हैं विदेश के लिए लगातार अन्य देशों में जाने के लिए लालायित हैं, प्रयास कर रहे हैं, लेकिन संभव नहीं हो पा रहा है, तो भ्रामरी की दशा उनको पहुंचा देती है। लेकिन इसका पूरा फल क्या है? दुर्गारण्य महीधरोपगहना रातप व्याकुला दूरा दूरतरम भ्रमति मृग वितृष्णाकुला सर्वत्र। ये जो है मृग तृष्णा जैसे लिए हिरण घूमता है, ठीक इसी प्रकार से व्यक्ति घूमता है। घूमने का मतलब ये नहीं कि वो उसका कोई मानसिक शांति उसको है या कोई वो घूमने के प्लानिंग से घूम रहा है, कोई तीर्थाटन कर रहा हो, नहीं। ये जो है मृग तृष्णा को लिए हुए घूमता है, अनेक प्रकार से बहुत कुछ प्राप्त करना चाहता है, लेकिन प्राप्त तो होगा या नहीं होगा, लेकिन भ्रमण जरूर होगा। इसमें कई प्रकार से उनको परेशानियां उत्पन्न होंगी, वहां पर अनेक प्रकार से यहां पर परेशानियां उत्पन्न होती हैं। भ्रमण करता रहता है, कुछ मिलना नहीं है इसमें। तो इसमें दुर्गम पहाड़, वन, आतप, यानी धूप में घूमना, दुर्गम पहाड़ों में। अब इसका मतलब ये नहीं कि वो पहाड़ों में ही घूमेगा, वो कहीं भी घूम रहा है लेकिन वो उसके लिए पहाड़ जैसा है, बड़ी कठिनाइयों पूर्ण, बड़ा संघर्षपूर्ण उसकी यात्रा है, सुखद नहीं है यात्रा। और इतना ही नहीं, धूप में व्याकुल तृषित होकर के दूर दूर तक मृग तृष्णा के समान कहीं कुछ मिलने रहा, भाग रहा है, भाग रहा है। और जिस सुगंध की तलाश में भाग रहा है, जिसको प्राप्त करने के लिए भाग रहा है, वह मिलेगा इसका कुछ भी तय नहीं है। बल्कि यदि राजवंशीय हो तो भी, राजा भी हो तो भी वह अपना सब कुछ छोड़ करके वंचित उससे होकर के फिर वह भी भागने लगता है। जिसके पास था वह भी भागने लगता है। और घूमता घूमता देश विदेश में घूमता हुआ भी भूमि शयन आदि स्थिति ये हो जाती है कि सब कुछ खत्म हो जाता है, भूमि में शयन करने की स्थिति हो जाती है। किसकी दशा में? भ्रामरी की दशा।